Hello everyone and welcome to Testbook super coaching. आप सभी का स्वागत है चार बजे वाले सेशन में, जिसमें हम कंप्लीट करेंगे 2019। तो हमारी जो लॉन्ग ऑनगोइंग सीरीज ये हमारी शुरू हुई थी 2023 को। दो हज़ार तेईस का क्वेश्चन पेपर हमने कंप्लीट कर लिया है, उसकी प्ले ऑलरेडी बन चुकी है। दो हज़ार बाईस का कंप्लीट कर लिया है, दो हज़ार इक्कीस का कंप्लीट कर लिया है, बीस पे हैं अभी हम, अभी हम ओके उन्नीस पे हैं, <laughs> बीस भी हमारा कंप्लीट, तो उन्नीस पे हैं हम। और उन्नीस में जो आपके एग्जामिनेशन हुआ था दिसंबर के अंदर, पे हम आज डिस्कशन करेंगे, सौ के सौ क्वेश्चन एक साथ ही सॉल्व कर देंगे, ओके। और इसके बाद हम मूव ऑन कर जाएंगे थर्सडे जून के ऊपर, दो हज़ार उन्नीस का, ठीक है। So good evening everyone and welcome to Shreya, Babita, Prince, Saumya, Pal, Shubham, Dilbar, Ashwini, to आप सभी का स्वागत है। और सौ के सौ क्वेश्चन सॉल्व करेंगे, <clears throat> सौ के सौ क्वेश्चन सॉल्व करेंगे। आवाज़ वगैरह ठीक आ रही है आप सभी लोगों को? प्लीज बताओ जल्दी, आवाज़ वगैरह प्रॉपर आ रही है? आवाज़ वगैरह प्रॉपर आ रही है आपको? हेलो हेलो, आवाज़ चेक, आवाज़ चेक, सॉर्ट आउट हो जाएगा। आवाज़ वगैरह ठीक आ रही है अभी गाइस? जल्दी बताओ एक बार कंफर्म करके, आवाज़ वगैरह ठीक आ रही है? प्रॉपर चल रहा है स्ट्रीम, बिल्कुल proper, all set, all set, आवाज़ वगैरह सब प्रॉपर है? हाँ जी हाँ जी, चलो ठीक है, all set, all set, thumbs up आ गए हैं, चलो बहुत बढ़िया, ऑल सेट। चलो लेट्स स्टार्ट. पहला क्वेश्चन आपके सामने आ रहा है। अब पहले तो हमारा टेलीग्राम चैनल है ashwani sir Testbook, इसको ज्वाइन कर लो, आपको पीडीएफ यहीं पे शेयर्ड मिलेगा, यहीं पे ही क्विजेज वगैरह भी होते हैं, सारी चीजें क्वेश्चन पेपर शेयर किए जाते हैं, तो प्लीज चैनल को ज्वाइन कर लीजिए। पहला क्वेश्चन आपके सामने आ रहा है, इस क्वेश्चन को आंसर करो और शॉर्ट नोट्स बनाते चलना। सभी के सभी स्टूडेंट्स को शॉर्ट नोट्स बनाते हुए चलना है सेशन के दौरान ही। सेशन होगा हमारा ऑलमोस्ट डेढ़ घंटे का, डेढ़ घंटे का सेशन होगा, और डेढ़ घंटे के सेशन के बाद हम छः बजे ही मिलेंगे।
ऐप के ऊपर, ऐप के ऊपर कॉल करेंगे, ठीक है। सो लेट्स स्टार्ट. पहला क्वेश्चन आपके सामने आ रहा है, ध्यान दीजिए। क्वेश्चन पेपर कहाँ पे, जो आप हमारे टेलीग्राम चैनल है वहां पे भेज दीजिए क्वेश्चन पेपर, ठीक है। जैन ग्रंथ भगवत सूत्र के अनुसार काशी और कौशल के आ, कितने गणराज्य पूर्वी भारत के शक्तिशाली महासंघ के जिन्होंने मगध के राजा अजातशत्रु का विरोध किया था? According to Jain text Bhagavad Sutra, how many Ganarajyas of Kashi formed part of the powerful political confederacy which opposed Ajatashatru, the king of Magadh? हाँ जी, बताओ करेक्ट आंसर क्या है? <clears throat> वॉइस ब्रेक, आवाज चेक करते हैं एक बार, आवाज वेट कीजिए। हाँ, वॉइस ब्रेक कर रही है, सब कुछ सही है। Please wait, please wait for a while, check कर रहे हैं, चेक कर रहे हैं। <clears throat> अभी बताओ गाइस, अभी आवाज़ वगैरह ठीक आ रही है? प्रॉपर है अभी आवाज़, परफेक्ट चल रहा है? अभी सब सही है ना? सेट है, क्लियर है एकदम? आई थिंक अभी सब कुछ क्लियर आ रहा है। कमेंट सेक्शन के अंदर आप सभी लोग कंफर्म करके बता दें। हाँ अभी, <clears throat> हाँ जी अभी ठीक है, चलो बहुत बढ़िया। सो लेट्स स्टार्ट अगेन, दोबारा से शुरुआत करते हैं। ओके, आवाज़ अब क्वेश्चंस की तरफ चलते हैं। तो पहला क्वेश्चन जिस चीज़ के बारे में पूछ रहा है कि कौन कौन से साम्राज्य थे जिन्होंने मिलकर उनके ऊपर अटैक किया था, तो correct answer is 18 is the correct answer, C is the correct answer. तो जो टेक्स्ट है व्याख्या व्याख्या प्रजनता, ये कॉमनली तो भगवत सूत्र के जो अगमाज होते हैं, जो बारह अगमाज है उसका एक टेक्स्ट है, ठीक है। हाँ, बारह जो अगमाज है उनका एक टेक्स्ट है। ओके, सो इसी के अंदर ही इन सब चीजों के बारे में डिस्कशन किया हुआ है, प्राकृत के अंदर ही लिखा हुआ है, और छत्तीस सौ क्वेश्चन, छत्तीस हजार जो क्वेश्चन का आंसर महावीर के उसके बारे में किया हुआ है। पहला पहली चीज तो एक्स्ट्रा इन्फॉर्मेशन डाउन करनी है। दूसरी जो एक्स्ट्रा इन्फॉर्मेशन है वो है ये, तो आपको नोट डाउन करनी है अजातशत्रु। अजातशत्रु की लड़ाई किससे? अजातशत्रु की लड़ाई बहुत लड़ाई थी, जो थे राजा जो वैशाली के, उनसे उनकी लड़ाई थी और उन्हें क्या हुआ था बहुत मल्लास को अलावा मल्लास को उन्होंने फाइट किया था।
देन अट्ठारह राजा जो थे काशी को, कहां से आपका क्वेश्चन आया? ये क्वेश्चन आया आपके एग्जामिनेशन उस काशी और के तो मिला के कितने वो आए थे आप। एक मिनट वेट करो गाइस, एक मिनट वेट करो, कुछ इश्यू है, वेट करो थोड़ा सा। अभी क्लियर आ रही है आवाज? अभी सही है? हाँ बताओ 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 एक बार कंफर्म कमेंट सेक्शन के अंदर। अभी सही है? अभी ओके है? अभी सही है? फिर थोड़ी देर में दिक्कत हो जाएगा। चलो मैं पढ़ाना शुरू करता हूँ, हमारी टीम चेक कर रही है, ठीक है, तो मैं आपको पढ़ाना शुरू करता हूँ, आपके समझ में आ जाएगा। ओके लेट्स स्टार्ट. तो यहाँ पे जिसके बारे में बात की जा रही है, नौ मल्लास हुआ करते थे, नौ लिच्छवी थे, अट्ठारह राजा, अट्ठारह राजा थे काशी कोशला के। तो ये आपका एग्जामिनेशन को ही बुलाया गया था चेटिका, चेटिका जो थे राजा जो थे वैशाली रिपब्लिक के द्वारा आजाद शत्रु से लड़ने के लिए। ये आपका एग्जामिनेशन, ठीक है। सेकंड क्वेश्चन की तरफ हम मूव ऑन करते हैं। निम्नलिखित में से किस स्थल पर मानव जिस्म पूरा पाषाणिक काल औजार के साथ स्थानों मानव पाए गए हैं? At which of the following sites human fossils have been found in the found in, in along with Paleolithic? तो ह्यूमन फॉसिल्स आपको कहाँ से मिला हुआ है? आदमगढ़ से, बागोर से, दिदवाना से, हथौड़ा से। कहाँ से मिला है? कहाँ से मिला है? क्या जल्दी बताओ, कहाँ से मिला है? आदमगढ़, बागोर, दिदवाना, हथनौड़ा से। कहाँ से मिला है? हथनौड़ा से मिला है। D is the correct answer, Hathnora MP के अंदर वहां से मिला। ओके, नोट डाउन कर लेना इसको। थर्ड क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। Which Paleolithic site has yielded the evidence of set of along with tools? निम्नलिखित में से किस पुरापाषाण काल स्थल एवं पर एशोलिन औजार के साथ पशु पद चिन्ह के साथ एक समुच्चय साक्ष्य मिला हुआ है, कहाँ पे मिला है? तो अगेन साइट बेस्ड क्वेश्चन है। यहाँ पे 2019 में हुआ था, साइट बेस्ड क्वेश्चन काफी आए थे शुरू, चार क्वेश्चन साइट बेस्ड आए हुए थे। तो ये एविडेंस कहाँ पे मिला हुआ है? ये मिला है, मिला है अत्र अतिरमपक्कम के अंदर, तमिलनाडु में ये एविडेंस मिला हुआ है। तो correct answer is A. Next question की तरफ चलते हैं। Which of the following sites yield fossilized 2001? में से किस स्थल पर 2001 में 2001 में जीवाश्मिक कपाल पाया गया है? भीमबेटका, दिदवाना, हथनोड़ा, उदय। कहाँ पे मिला हुआ है एविडेंस? कहाँ पे मिला हुआ है? शॉर्ट नोट्स बनाते रहो, शॉर्ट नोट्स बनाते रहो। तो ये एविडेंस मिला हुआ है उड़ाई के अंदर। Udai is the correct answer. Udai मिला हुआ है। उड़ाई कहाँ पे है? जल्दी कमेंट सेक्शन के अंदर लिख के बताओ। कर्नाटका है तमिलनाडु? कर्नाटका या तमिलनाडु? जल्दी बताओ कमेंट सेक्शन के अंदर। क्या उड़ाई कहाँ पे है? कर्नाटका है तमिलनाडु? ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन देखो। Next question, earliest evidence crop production का कहाँ पे मिला हुआ है? जो आपका कल जेके सेट जो हुआ था उसके अंदर भी आया था। अर्लीस्ट एविडेंस क्रॉप प्रोडक्शन का कहाँ पे मिला हुआ है? न्यू साइट जो है सब कॉन्टिनेंट कहाँ पे मिला हुआ है? Yes, Tamil Nadu is the correct answer. बहुत बढ़िया। तो correct answer is Mehrgarh is the correct answer. D is correct answer. बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। Which among the following is the largest habitation site known in India? निम्नलिखित में से कौन भारत में ज्ञात अविभाजित मध्यपाषाण वास क्षेत्र है? तो कौन सा है? बागोर, चुपानी मांडो, कोलदीवा वगैरह। एक साइट राजस्थान की है, बाकी तीनों साइट यूपी में है। एक साइट राजस्थान की है, बाकी तीनों साइट यूपी में। तो कहाँ पे मिला है लार्जेस्ट हैबिटेशन? तो ये मिला हुआ है बागोर में, राजस्थान के अंदर मिला हुआ है। नेक्स्ट क्वेश्चन, एट्थ क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। हाँ, सेवेंथ क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। Bead making workshop has been found at which of the following Harappan sites? Bead making workshop, मनके बनाने वाली कार्यशाला निम्नलिखित में से किस हड़प्पा स्थल पर स्थल पर मिली हुई है? अमरी, बनावाली, लोथल, रंगपुर। कहाँ पे मिली हुई मेकिंग साइट? साइट कहाँ पे मिली हुई है बीड मेकिंग वर्कशॉप? तो correct answer is Lothal is the correct answer. Lothal Gujarat के अंदर है, वहां पे ये। एट्थ क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। Early Tamil literature provide evidence of, आरंभिक तमिल साहित्य निम्नलिखित में से किस साक्ष्य प्रस्तुत करता है? कास्ट सिस्टम के बारे में बताता है कि जाति प्रथा यहाँ पे थी। ओके, देन दूसरा बोलता है कि जटिल राजनीतिक और आर्थिक तंत्र था, एक complex political and economic system, growth of Aryan influence था। चौथा रिजिड कास्ट सिस्टम। तो किस चीज का एविडेंस देता है अर्ली तमिल लिटरेचर? किस चीज का एविडेंस देता है? तो correct answer is absence of caste system. कोई कास्ट सिस्टम इस चीज के बारे में वो एविडेंस देता है। नाइन्थ क्वेश्चन, कौन सा हड़प्पन टाउन था जिसको फ्लड्स ने डिस्ट्रॉय कर दिया था। ओके, बार बार आने वाली बाढ़ के कारण से कौन सा हड़प्पा नगर था जो नष्ट हो गया था? हड़प्पा, कालीबंगन, कोट दीजी, और इसके ऊपर पिक्चर ही बनी हुई है, इसके ऊपर पिक्चर ही बनी हुई है, ठीक है। तो बताओ करेक्ट आंसर क्या है? मूवी करेक्ट आंसर इज, उस मूवी आया हुआ है। Correct answer is Mohenjodaro is the correct answer, D the correct answer. Next question की तरफ चलते हैं। History, again historiography based question, historiography based note down कर लेना। History has been assigned to it the task of judging the past, of instructing the present for the benefit of the come. इतिहास का कार्य अतीत का मूल्यांकन करना है, अतीत का मूल्यांकन करना है और भावी युगों के लाभार्थ वर्तमान का अनुदेशन करना है। निम्नलिखित में से किसने इतिहास के उपयुक्त परिभाषा दी है? ये परिभाषा किसके द्वारा दी गई है? ये परिभाषा किसके द्वारा दी गई है? The correct answer is Carl Becker, G J B Murray. किसके द्वारा परिभाषा दी गई है? दी गई जीपी द्वारा। जीपी के काम के बारे में लिख लो। Historians and history and the historians in the 19th century, for the war study, history of the modern Europe 899, life and the Charles, life of Charles third Earl of Stanhope, history of our times, political thought of England from Bacon to Halifax. तो ये एक दो काम इंपॉर्टेंट है, ये इंपॉर्टेंट है, ये इंपॉर्टेंट है, बस ये दो काम इंपॉर्टेंट है, ठीक है, तो ध्यान रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। Which among the following deity hold the Java? Java में निम्नलिखित किस देवता का सर्वोच्च स्थान है? ब्रह्मा का, विष्णु का, शिवा का है, सूर्य का? जावा में <clears throat> जावा में किसका स्थान है सर्वोच्च स्थान? जावा इंडोनेशिया के बारे में बात की जा रही है, किसका है सर्वोच्च स्थान? Correct answer is Shiva is the correct answer. Note down कर लो, बहुत इंपॉर्टेंट एग्जामिनेशन के लिए। मौर्यन टाइम पे रिपोर्टर्स को क्या बोला जाता था? त्रिका, प्रतिविका, राजुका, युक्ता। मौर्यन टाइम्स पे जो रिपोर्टर्स होते थे उनको क्या बोला जाता था? The correct answer is it is प्रतिवेदिका। मोड इस रिपोर्टर के रिपोर्टर को बोला जाता था। ओके, तो थर्टीन क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। मगस्थनी अस्थ्योनमयी के बारे में बात करते हैं, वो क्या था? मगस्थनीज अस्थ्योनमयी के बारे में बात करते हैं प्रशासन के अंदर वो क्या था? ये चीफ मैजिस्ट्रेट थे, ये सेना प्रमुख थे, ये डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन चार्ज थे, ये रेवेन्यू ऑफिशियल थे। कौन थे ये? कौन थे? जल्दी बताओ कौन थे? मगस्थनीज अकॉर्डिंग टू मगस्थनीज अस्थ्योनमयी कौन थे जो मौर्यन एडमिनिस्ट्रेशन के इंचार्ज थे? तो correct answer is, correct answer is it is district administration के इंचार्ज थे ये, जो आपका जिला प्रशासन होता है उसके प्रभारी थे। तो करेक्ट आंसर सी। 14 की तरफ चलते हैं। फरिश्ता का स्टेटमेंट है, नोट डाउन कर लो। फरिश्ता का एग्जामिनेशन के अंदर दोबारा पूछा जा सकता है। और क्या स्टेटमेंट है कि उनका देश अच्छी तरह से आबादी वाला था और उनकी प्रजा उनके अधिकार के अधीन थी। मालाबार, सिलोन और अन्य देशों के रईसों रईसों ने उनके दरबार में राजदूत रखे थे और सालाना समृद्ध उपहार भेजे। तो फरिश्ता ने किसके बारे में स्टेटमेंट लिखा हुआ है? His country was well peopled and the subjects were submissive to his authority. The Rayas of Malabar, Ceylon and other countries kept ambassadors at his court and sent annual rich presents.
के बारे में स्टेटमेंट है, ये स्टेटमेंट है बुक्का वन के बारे में, ध्यान देना, फरिश्ता ने बुक्का वन के बारे में स्टेटमेंट किया हुआ है। ओके, देन तारीख Farishta. Next question, which of the following was not a revenue land grant? ये आपका कल भी आया था, आपका जे एग्जामिनेशन था, आया था ये। निम्नलिखित कौन सा राजस्व मुक्त भूमि अनुदान है? सोयर गया, अल्तमगा जागीर, मदद या पुण्योदक, कौन सा है जो जहांगीर के द्वारा स्थापित किया गया था? तो करेक्ट आंसर इज अल्तमगा जागीर, ये के द्वारा स्थापित की थी। सिक्सटीन क्वेश्चन, पालम बाउली इंस्क्रिप्शन है के अंदर इशू की गई, उसमें बताते हैं कि इसमें किस किस चीज के बारे में बताया गया है। आ, दा, इस दावा किया गया कि राजा का सुशासन के कारण भगवान विष्णु समस्त चिंताओं को त्याग कर सागर में पूर्वक शरणवस्थ है। या किस राजा के बारे में दावा करता है? The long Palam Baoli inscription at Delhi, the classical in the classical Sanskrit characteristically claims that owing to the benign rule, मतलब बहुत अच्छा रूल चल रहा है, the god Vishnu relinquishing all the worries the ocean of milk about which has it been named. Correct answer is, ये किसके बारे में बात हो रही है? बलबन के बारे में बात हो रही है। ये रूल काफी अच्छा था, कोई दिक्कत नहीं थी किसी को, एक्सेप्ट जो रिबेलियन कर रहे थे उनको छोड़े किसी को दिक्कत नहीं थी। सेवनटीन्थ क्वेश्चन, किस सुल्तान के बारे में ये बोला गया है कि वो काजी की एडवाइस बिल्कुल नहीं मानता था? किस सुल्तान के बारे में बोला गया है? क्या किस सुल्तान के बारे में बोला गया है कि वो काजी की एडवाइस बिल्कुल नहीं मानता था? ऐबक, ए के फोर्टी सेवन, एम बी टी या बहलोल लोदी के बारे में बात हो रही है ये, जल्दी बताओ। The correct answer is A K forty seven, Alauddin Khilji. Qazi Mohiuddin बात बिल्कुल भी नहीं सुनते थे, ये बोलते थे कि प्रशासन मेरे को नहीं है तो टांग अड़ा रहे हो। आंसर इज अलाउद्दीन खिलजी। कौन से सुल्तान को अली गुरशाह के नाम से भी जाना जाता था? बलबन, ए के एमबीटी, अगेन सिकंदर लोधी। अच्छा ऑप्शन बदले ही नहीं, बदले हुए हैं। <clears throat> हाँ, बलबन, अलाउद्दीन खिलजी, मोहम्मद बिन तुगलक, सिकंदर लोधी। बताओ करेक्ट आंसर क्या होगा? किस सुल्तान को अली गुरशाह के नाम से भी जाना जाता था? तो किसको जाना जाता था अली गुरशाह के नाम से? Correct answer is again Alauddin A K forty seven. Nineteen question की तरफ चलते हैं। तो अपने ट्रैवलॉग में उन्होंने इस तरीके से लोगों के बारे में बताया, the common people lived in poverty so great and miserable that the life of people can be depicted और accurately described only as the home of stark want and the dwelling place of the bitter woe. आम जनता इतनी भीषण गरीबी में जीवन पालन करती है कि उसके जीवन सिर्फ अपार वंचना और घोर दुख के निवास स्थल के रूप में चित्रित अथवा सही ढंग से वर्णित किया जा सकता है। किस यात्री ने इस चीज के बारे में डिस्कस किया हुआ है? क्या बहुत बढ़िया, बताओ जल्दी, बताओ जल्दी। करेक्ट आंसर इज प्रिंसी नींद आ रही है तो बाहर चले जाओ ना, क्लास क्लास अटेंड कर रहे हो, क्लास अटेंड कर रहे हो अगर आ रही है तो, मैंने तो जबरदस्ती बिठा के नहीं रखा हुआ है, ठीक है। तो correct answer is Francis Pelsaert. Francis Pelsaert ने रेमोन्स्ट्रेटिनामा की किताब लिखी है, इसमें का जिक्र किया हुआ है, ध्यान से देखना, इस चीज का जिक्र किया है, उसमें शहर के बारे में बताया, लोगों के बारे में बताया गया, किस तरीके से गरीब है वो लोग, इस चीज। बीसवें क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। In which language did Banarsi Das write a very interesting autobiography the Ardh Kathanak in 41? Banarsi Das ने 1641 में किस भाषा में एक अति रोचक आत्मात्मक दर्द कथानक लिखी हुई है? तो अवधि, ब्रज, मराठी, संस्कृत में लिखा हुआ है। जल्दी बताओ, जल्दी बताओ। हाँ जी, देखो ये जो है, ये एक तो है नहीं, एसएसटी के बारे में बात कर रही है, ठीक है, तो करने दो, जो कर रहा है, है कर रही है, करने दो, ठीक है, अपना क्वेश्चन सॉल्व करो। एक एक स्टेटमेंट से पता चल जाता है कि है ही नहीं। पहले तो ये कोटा के बारे में बात <laughs> बोल रही है, फिर साइंस जिंदाबाद कर रही है, फिर हिस्ट्री की बात कर रही है, करने दो इसको। हाँ जी, हाँ जी, चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। आवाज आ रही है ना, प्रॉपर आवाज आ रही है, वॉइस वॉइस आ रही है, वॉइस की दिक्कत है? टाटा बाय बाय। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। आई थिंक वॉइस की कुछ वॉइस का इशू अब ठीक चल।
करेक्ट आंसर इज, किस लैंग्वेज के अंदर बनारसी दास जो हैं उन्होंने एक ऑटोबायोग्राफी लिखी हुई है अर्ध कथानक 1641 में। ओके जल्दी बताओ तो किसने लिखी हुई है? आ, ये ऑटोबायोग्राफी ब्रज भाषा के अंदर लिखी गई, ध्यान से देखना। आ, बनारसी दास जो है ऑटोबायोग्राफी लिखी अर्ध कथनायक चालीस के अंदर भाषा में लिखी। इस तरीके से आपको शॉर्ट नोट बनाना है, ठीक है। आगे की तरफ चलते हैं। अरे प्रिंस ने बिठाया हुआ है भाई तुम क्लास में, मैं तो नहीं बिठाया हुआ प्रिंस जबरदस्ती तुम बैठे हो क्लास के अंदर, नहीं सुनना मत सुनो, खुद ही करो, इग्नोर करते हैं, ठीक है। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। वतन जागीर कॉन्सेप्ट किसके टाइम पीरियड पे आया था? वतन जागीर कॉन्सेप्ट किसके टाइम पीरियड पे आया था? वतन जागीर जिसमें ऑटोनॉमी को दे दी गई थी, जमीन उनकी अपनी थी, लैंड उनका अपना था, ऑटोनॉमस करने के लिए कहा गया था। तो किसके टाइम पीरियड पे आया था वतन जागीर कॉन्सेप्ट? और वतन जागीर में खास बात यह थी, जरूरी नहीं है, जरूरी कि जमीन नहीं, तो बोलते थे कि आपको जमीन, लेकिन होता क्या था उसकी जमीन देते थे बाद में जाके अगर एक्सेप्शनल सर्कमस्टांसेस हैं। तो correct answer is Akbar is the correct answer. Akbar ने ही बहुत सारे लोग जागीर के अंदर। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, मनसबदारी सिस्टम में किसने किया था? मनसबदारी में दुअस्वा सियस्वा किसके द्वारा इंट्रोड्यूस किया गया था? जल्दी बताओ। मनसबदारी की शुरुआत अकबर से ही होती है, अकबर से इसकी शुरुआत हुई पंद्रह सौ आपका वो आया था दाग एंड चेहरा, दाग एंड चेहरा। और फिफ्टीन फिफ्टीन नाइनटी थ्री के अंदर यहाँ पे जात एंड सवार आया था। जात एंड सवार, जात पर्सनल रैंक और सवार कितने आपको मेंटेन करने हैं, ये था नाइन के अंदर अकबर के टाइम पीरियड पे। दुअस्वा सियस्वा किसके टाइम पीरियड पे आया था? दुअस्वा सियस्वा आया था किसके पीरियड पे? ये आया था, ये आया था जहांगीर के टाइम पीरियड पे। Correct answer is Jahangir. Jahangir के टाइम पीरियड पे दुअस्वा सियस्वा, यानी कि अगर आपकी पर्सनल रैंक तीन हजार है तो घोड़े आपको चार छह हजार मेंटेन करने पड़ेंगे। ओके, तो दुअस्वा सियस्वा जहांगीर के टाइम पीरियड पे। फिर शाहजहां के टाइम पीरियड पे क्या आया था? मंथली सिस्टम, मंथली सिस्टम रियाल वाला सिस्टम। मंथली सिस्टम क्या होता था कि आपको छह महीने की सैलरी मिलेगी, आठ महीने की सैलरी मिलेगी, चार महीने की सैलरी मिलेगी, ठीक है। और रियाल वाला सिस्टम क्या था कि अगर आप जहांगीर के अंदर बाहर पोस्टेड चार चार मेंटेन पांच मेंटेन और डेक्कन के अंदर फिफ्थ। औरंगजेब के टाइम पीरियड पे आया था मशरूम कंडीशन। अगर मुझे आपको बढ़ाना हो तो बढ़ा सकता हूँ। तो Jahangir is the correct answer. Twenty third पे चलते हैं। आ, कौन सा रूलर है जिसने ऑटोनॉमियस के अंदर थर्टीन कौन सा है कौन सा है जिसने ऑटोनोमसली स्वतंत्र स्वायत्त राज्य की स्थापना की? अहिवास खान के अंदर मोहम्मद बख्तियार खिलजी, उलुग खान, जलालुद्दीन। हाँ जी, इवास खान, मोहम्मद बख्तियार खिलजी, वॉइस कट क्या बोले बताओ करेक्ट आंसर क्या होगा? Correct answer is Mohammad Bakhtiyar Khilji. जो सेनाज वहां पे रूल कर रहे थे तो इन्होंने ही ऑटोनॉमस डोमिनियन क्रिएट किया था। आ, दिल्ली के लाहौर के अंदर कौन था? लाहौर के अंदर था ऐबक, और ये उधर पहुंच जाते हैं, गौरी के स्लेव तो उधर पहुंच जाते हैं। बिहार बिहार बंगाल के अंदर ही अपना ऑटोनॉमस, ठीक है। ट्वेंटी फोर्थ क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। फरमान कौन जारी करता था? फरमान कौन जारी करता था बताओ जल्दी। हाँ जी, मुतलक्स। हाँ जी बताइए, फरमान कौन जारी करता था? प्रिंसी देखो अब नया नाम बदल के आ गई है, आ गया है। हाँ बहुत बढ़िया, ऐसे ही चैनल को चेंज कर करके आते रहो, हमारे व्यूज बढ़ते रहेंगे। बहुत बढ़िया। हेलो हेलो, हाँ ठीक है आवाज गाइस बताओ एक बार, बताओ अभी आवाज वगैरह आ रही है प्रॉपर है? अभी अभी सही है? माइक चेंज हो गया है, आवाज वगैरह आ रही है प्रॉपर? अभी सही आ रही है? ठीक है, सेट है, अभी आवाज सही आ रही है, कोई दिक्कत नहीं है। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? फरमान कौन जारी करता था? फरमान किसके द्वारा जारी किया जाता था? प्रिंस, प्रिंसेस, किंग्स, वजीर मुतलक्स। हाँ जी, करेक्ट आंसर इज राजा। राजा ही फरमान जारी करता था। फरमान को आपको सुन, फरमान अगर जारी कर दिया उसके खिलाफ आप नहीं जा सकते हो, ठीक है। ट्वेंटी फिफ्थ क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। कौन सा मुगल बादशाह था जिन्होंने दिवाली सेलिब्रेट किया था श्रीनगर कश्मीर के अंदर? कौन सा मुगल बादशाह था जिन्होंने दिवाली सेलिब्रेट किया था कश्मीर? अकबर, जहांगीर, शाहजहां, औरंगजेब। जल्दी बताओ करेक्ट आंसर क्या होगा, जल्दी बताइए करेक्ट आंसर क्या होगा। हाँ Correct answer is it is, किसने दिवाली सेलिब्रेट किया था? अकबर। और जहांगीर क्या करता था? गैम्बलिंग के अंदर पार्टिसिपेट करता था। गैम्बलिंग जो तीन दिन तक चलती थी, तीन दिन तक गैम्बलिंग चलती थी, उसमें कौन पार्टिसिपेट करता था? जहांगीर। कौन सा मुगल बादशाह था तो काफी इंप्रेस हो गया था जदरूप गोसाई से? अकबर भी इंप्रेस था, अकबर भी इंप्रेस था, लेकिन ये कुछ ज्यादा इंप्रेस हो गया था। तो कौन कुछ ज्यादा इंप्रेस हो गया था, बार बार जाता था, घूम घूम के जाता था? बाबर, अकबर, जहांगीर, शाहजहां। कौन बार बार जाता था, घूम घूम के जाता था? ये बताइए। तो correct answer is, correct answer is it is Jahangir. Jahangir is the correct answer. Okay, so C the correct answer. बार बार घूम घूम के जाता था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, देखो ये एग्जैक्ट स्टेटमेंट है, बहामनी सल्तनत से एग्जैक्ट स्टेटमेंट है, ओके। और कहां से ये स्टेटमेंट उठाया हुआ है? सतीश चंद्रा जो है, Satish Chandra volume two, volume two में तो बारे में बताते हैं, तो वॉल्यूम वन के अंदर एग्जैक्ट स्टेटमेंट दिया हुआ है, वहां से कॉपी पेस्ट कर दिया एग्जामिनर ने। तो क्या स्टेटमेंट है? सुल्तान द्वारा सैन्य बलों का पुनर्गठन किया गया, तत्पश्चात सेनापति को अमीरुल अमरा कहा गया था और बारह बारह दरान नामक अधिकारियों का एक समूह बनाया गया था जिसका काम जरूरत की जरूरत के वक्त फौज को जुटाना था। इसके अलावा 200 यक जवार अथवा सिलादार थे जिनका काम सुल्तान के निजी शस्त्रों का संरक्षण था। सुल्तान के 400 अंगरक्षक थे जिन्हें खसकहल कहा जाता था। अब इस क्वेश्चन की खास बात क्या है, ये क्वेश्चन बहुत बढ़िया है, बड़ा बड़ा स्टेटमेंट दिया हुआ है। इस स्टेटमेंट में से ही उन्होंने एक दो क्वेश्चन और बना दिए। ओके, एक तो कमांडर इन चीफ का बना दिया कि कमांडर इन चीफ को क्या बोलते थे, क्या बोलते थे। दूसरा क्वेश्चन क्या बना दिया, खासे खिल, कि खासे खिल नामक क्या है। तो इस क्वेश्चन की खास बात यह है कि इस क्वेश्चन से ना तीन क्वेश्चन बने हुए हैं। एक क्वेश्चन आपके सामने है, एक क्वेश्चन खस्से खिल है, एक क्वेश्चन है अमीरुल अमरा। इतनी खास बात है इस क्वेश्चन की। तो करेक्ट आंसर क्या है? अलाउद्दीन हसन बमन शाह, मोहम्मद वन, अलाउद्दीन मुजैद्दीन या दौड़ शाह। करेक्ट आंसर क्या है? Correct answer is Mohammad one is the correct answer. Mohammad one is the correct answer. ठीक है, ओके, आगे की तरफ चलते हैं। स्टार ऑफ इंडिया, देखो ये ये बंदा जो है ये बिल्कुल भी इंटरेस्टेड नहीं है ये हिस्ट्री के अंदर, फिर भी ये चैनल के अंदर आप लोगों के कमेंट दिख रहा है, क्या ये दिख रहा है कि लोग इतना इंटरेस्ट हो गए, कैसे पढ़ रहे हैं हिस्ट्री। मेरे को तो कभी इंटरेस्ट आया ही नहीं कि सब्जेक्ट के कैसे पढ़ रहे हैं। ठीक है, चलो। Star of India non hereditary order of the knighthood of the both Europeans and India begin to be awarded from which year? कौन से ईयर से अवार्ड किया गया था ये? ठीक है, बताओ जल्दी, बताओ जल्दी। हाँ, नेक्स्ट, uh, कब आया था स्टार ऑफ इंडिया जो एक नॉन हेरिडिटरी ऑर्डर था? ये करेक्ट आंसर है 1861। पक्का एसएसटी वाला जो इसका टीचर था ना, उसकी इसकी कुटाई की हुई है, इसको मुर्गा बनाया हुआ है और डंडे बजाए हुए हैं। ये ना भड़ास आज यहाँ निकाल कमेंट सेक्शन में आके, चलो निकालने दो, कोई दिक्कत नहीं है, आराम से रिलैक्स होके जाओ। लेकिन लाइक सेशन को लाइक जरूर कर देना, लाइक करके जाना है। हाँ, I wish to have a different and rival spirit in different regiment so that Sikh might fire into Hindu, Gurkha into either without any scruple in case of need. मैं चाहता हूँ कि अलग अलग रेजिमेंट में भिन्न प्रतिस्पर्धी भावना रखे ताकि ताकि आवश्यकता पड़ने पर सिख हिंदू पर और गोरखा इन दोनों पर बिना हिचक के गोली दाग सके। तो अठारह सौ सत्तावन के बाद ये स्टेटमेंट अठारह सौ सत्तावन में ही तो बहुत बड़ा झटका लगा था। बताओ करेक्ट आंसर क्या है? हाँ जी <clears throat> हाँ जी बताओ करेक्ट आंसर इज, तो करेक्ट आंसर इज किसने स्टेटमेंट दिया था? ये दिया था चार्ल्स वुड ने, वुड्स डिस्पैच वाले चार्ल्स वुड ने स्टेटमेंट दिया हुआ था अठारह सौ सत्तावन के बाद। Thirtieth question, which play written by Dinbandhu Mitra expose exploitation of plantation worker. ये आपका कल भी आया था, तो जेके सेट एग्जामिनेशन था उसमें भी आया हुआ था। ओके, तो जेके बन आ, किसका है ये स्टेटमेंट, जल्दी बताओ। Which play written by Dinbandhu Mitra expose the exploitation of plantation Bengal. Dinbandhu Mitra द्वारा लिखा गया किस नाटक में बंगाल में बगान के मजदूरों द्वारा उजागर किया गया है? तो नील दर्पण, कमाले कमीनी, लीलावती, शाबादार, एकदासी। हाँ जी, तो correct answer is it is Neel Darpan is the correct answer, A is the correct answer, बिल्कुल ठीक है। नील दर्पण जो रिवोल्ट हुआ था, इंडिगो रिवोल्ट गया है। ट्राइब के ऊपर क्वेश्चन है, 1857 में एक ट्राइब ने पार्टिसिपेट नहीं किया, उसी के ऊपर ही क्वेश्चन पूछ दिया उन्होंने। Which among the which among the following tribes of 1850 Palamu Ranchi kept aloof from the 1857, एक ट्राइब ने पार्टिसिपेट, तो उसके ऊपर ही उन्होंने क्वेश्चन। Cheras और Bhoktas, Mundas and Oraons, Santhals and Mundas, Bhingals and Bhils. Correct answer is Mundas and Oraons, B is the correct answer. तो इस ट्राइब ने पार्टिसिपेट नहीं किया था, प्लीज को नोट डाउन कर लो, मुंडास एंड ओरांस नहीं पार्टिसिपेट किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन म्यूजिक के ऊपर क्वेश्चन है और इससे एक स्टेटमेंट गलत है। पूरा का पूरा क्वेश्चन किस पे है? आधुनिक संगीत के ऊपर। एक स्टेटमेंट गलत है, बताओ स्टेटमेंट आंसर क्या है। पहला स्टेटमेंट पूछ रहा है decline of the courtly patronage. ध्यान से देखना क्वेश्चन को, ये मुगल से अंग्रेजों तक क्वेश्चन है। पहला स्टेटमेंट बोल रहा है decline of the courtly patronage in the nineteen century, the intervention of the new urban western educated class that endeavored to relocate classical music from the court and the temple to the secular arena, the marker of new cultural setting. Second, पहले स्टेटमेंट में बोल रहा है कि कोर्ट पेटर्नेज को डिक्लाइन कर रही थी और जो अंग्रेज आ रहे थे वो उनको संरक्षण दे रहे थे, वहां पे म्यूजिक।
दूसरे स्टेटमेंट में the new cultural setting fundamentally altered the structure and form of classical music, मतलब नई सांस्कृतिक शास्त्रीय संरचना को मौलिक रूप से। सेकंड स्टेटमेंट नहीं। थर्ड में the emergence of nation as a community suitably redefined and restructured, nurtured and consumed Indian classical music. तीनों स्टेटमेंट बिल्कुल ठीक है, कोई दिक्कत ही नहीं तीनों स्टेटमेंट के अंदर। ओके, तीनों स्टेटमेंट के अंदर कोई दिक्कत। अब चौथे स्टेटमेंट के अंदर दिक्कत आती है, और वो दिक्कत क्या आई? The newly developed interest in music it's inspired by the nationalist ideals, practice and performance solely, मतलब वो इसी से इंस्पायर्ड था, सोनली, ओनली, सोनली। दिक्कत हो जाती है। वो बोल रहा है कि जो न्यूली म्यूजिक डेवलप हो रहा है वो केवल नेशनल आइडियाज उन्हीं प्रभावित ही नहीं था, ये गलत हो जाता है ना। हमेशा ऐसे क्वेश्चन ध्यान दिया करो, तो ओनली सोनली बात करते हैं कि एक ही चीज से वो प्रभावित हो रहा है और ये चीज से प्रभावित हो ही नहीं रहा। गलत आंसर क्या हुआ? डी इनकरेक्ट आंसर, बाकी सारे स्टेटमेंट। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। आ, सामाजिक मुक्ति की दिशा में हुई समस्त प्रगति अवस्था विधि से अनुबंध विधि और विधि में और परिवार और जाति व्यवस्था के नियंत्रणों से व्यक्ति के स्वेच्छा जनित स्वारोपित नियंत्रण परिवर्तन का सूचक है। All progress in all progress in social liberation tend to be a change from the laws of status to the laws of contract, from the restraint of a family and caste customs to the self-imposed restraints of the free will. हाँ जी बताओ करेक्ट आंसर क्या होगा इसका? Again statement based question, historiography वाला क्वेश्चन, ये ऐसे क्वेश्चन है जो आपको ध्यान रखने हैं। इसका स्टेटमेंट है तो ये स्टेटमेंट है एमजी रानाडे का। D is the correct answer. दोबारा पूछा जा सकता है, काफी अच्छा स्टेटमेंट है, एमजी रानाडे का स्टेटमेंट है। Okay, next question, Bengal police ने सबसे पहली बार फिंगर प्रिंटिंग का मेथड यूज किया था जिससे क्राइम को डिटेक्ट किया सके। देखो अब ये तीसरा चैनल बना के आ गया। अरे भाई ये मास्टर बनने के लिए बैठे हुए हैं सारे लोग, आपको क्या लगता है ये कौन सा एग्जामिनेशन है? ये मास्टर बनने के लिए लोग बैठे हुए हैं। ये ये जो ये जो स्टूडेंट्स आपके साथ कमेंट सेक्शन में बैठे हुए हैं ना, इन्हें मास्टर ही बनना है, इन्हें असिस्टेंट प्रोफेसर ही बनना है, ठीक है। <laughs> तो इनको आप, मुझे नहीं समझ में आ रहा कि पहले तो फ्रस्ट्रेटेड क्यों हो। मैं आपको दो बार ब्लॉक कर चुका हूँ, या दो बार ब्लॉक करने के बाद आप दोबारा आ चुके हो और दोबारा आके फिर वो मतलब क्या बोलना चाहते हो? इनको असिस्टेंट प्रोफेसर ही बनना है, ठीक है। जिन स्कूल कॉलेजेस में जाके आपके बच्चे पढ़ेंगे उन स्कूल में कॉलेजेस के अंदर यही पढ़ा रहे होंगे। ये समझ में नहीं आ रहा क्या दिक्कत है भाई इस बंदे को, दो बार ब्लॉक कर चुका हूँ, आ गया।
पढ़ ले भाई, का टाइम हो गया होगा। ये सारे मेच्योर्ड लोग हैं, ठीक है, ये पोस्ट ग्रेजुएशन करके बैठे हुए हैं, पीएचडी कर रहे हैं, यूजीसी एग्जामिनेशन क्वालिफाई कर प्रोफेसर बने, आपके ट्यूशन का टाइम हो गया है, जाओ पढ़ लो, ठीक, वरना मम्मी डंडा लगाएंगी। तो ये कब आया था? 1898 के अंदर आया था। B is the correct answer, the correct answer, ठीक है। Among the following satyagrahs which was not led by Mahatma Gandhi, तो महात्मा गांधी ने सत्याग्रह नहीं लीड किया था। हाँ जी बताओ बताओ, हाँ जी, उससे बढ़ा चुका है मेरे, ठीक है, अभी चौथा भी बढ़ाएगा। तो इतना प्यार हो गया, वो बार बार घूम घूम के आ रहा है या आ रही है। आज तो सर से ही पढ़ के जाना है, बच्चों से ही इंटरेक्ट करना है। ये ये इतना लेक्चर इतना इंटरेस्टिंग क्यों हो रहा है कि ये सारे के सारे लोग कमेंट कर रहे हैं, लगे हुए हैं। <laughs> तो correct answer Mahad Satyagraha, B R Ambedkar, Ambedkar Mahad Satyagraha, तो करेक्ट आंसर है। किसने लीड किया था? अंबेडकर ने लीड किया। Uh, among the following delegates at the Congress session at Karachi 1931 who did not oppose the Gandha, uh, Gandhi Irwin Pact? बताओ जल्दी, कांग्रेस के कराची अधिनियम में से किस प्रतिनिधि डेलीगेट ने गांधी इरविन समझौते का विरोध नहीं? बताओ। जमुना दास मेहता, स्वामी स्वामी गोविंद, यूसुफ मेहराजी, दास ठाकुर, किसने अपोज नहीं किया? एंड बिल्कुल हमेशा बताओ जल्दी, बताओ जल्दी। तो correct answer is, correct answer is Purushottam Das Thakur Das is the answer. Okay, next question की तरफ चलते हैं, ध्यान से देखो इस क्वेश्चन को, statement based question, statement based question है, स्टेटमेंट बेस्ड। तो मैं किसने, no Indian could have started the Indian National Congress if an Indian had come forward to start such a movement raising all India, the officials in India would not have allowed the movement to come into existence. If the founder of the Congress had not been a great Englishman, such was the distrust of the political agitation in those days that the authorities would have at once found some ways or other to suppress the movement. तो कांग्रेस के 1885 में एडवेंट की बात की जा रही है और उसी से क्वेश्चन पूछा जा रहा है। हाँ जी बताओ जल्दी।
तो correct answer is, correct answer is किसने स्टेटमेंट दिया था? गोपाल कृष्ण गोखले ने कांग्रेस के बारे में कि तो ह्यूम कांग्रेस भाई इतना बड़ा आदमी लगा हुआ है इसी भाई, अदरवाइज आई नहीं। All history is contemporary history, समस्त इतिहास समकालीन इतिहास है। बताओ जल्दी। अरे मैं ऑलरेडी उसको तीन बार ब्लॉक कर चुका हूँ, बार ब्लॉक हो चुका है। ये स्टूडेंट है और ये मुझे लगता है ठीक है, और इसके ट्यूशन टाइम होगा अभी, स्कूल आईटी वगैरह की तैयारी कर <laughs> तो वो थोड़ा सा टाइम पास करने के ये भी है। ये मम्मी ने डांट के घर में बिठा दिया होगा कि आज करना है, ये मार्क्स कमाए होंगे, डंडा पड़ा होगा। <laughs> ये एसएसटी वाले टीचर ने, एसएसटी वाले टीचर ने चुकाई की होगी। तो correct answer is Benedict Grocco is the correct answer. All history is contemporary history, समस्त समकालीन इतिहासकार है, जो लिख रहा होता है वो हिस्ट्री वापस से लिख रहा होता है, इस तरीके से बोला गया है। From among the following state statements regarding the precautions a historian must observe, which one is not correct? एक इतिहासकार द्वारा बरती जाने वाली सावधानियों के बारे में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही नहीं है? सावधानियों के बारे में है, सावधानियों के बारे में ध्यान से देखना। They should not introduce in the text what is not said by the author. अच्छा, तो क्या दिक्कत है? कोई दिक्कत नहीं है। ये बोल रहा है कि कुछ ऐसा नहीं लिखना तो ऑथर ने लिखा ही नहीं है, क्या दिक्कत है? देन दूसरा, facts obtained by direct examination of the document must not be results of। बोल रहा है कि प्रलेख प्राप्त करना प्रताप प्राप्त नहीं, facts obtained by direct examination of the result obtained by the reasoning। अच्छा ठीक है, कोई दिक्कत नहीं वैसे स्टेटमेंट के अंदर। अगर कभी ना कभी ऐसे स्टेटमेंट में फंस जाओ, चौथे चौथे से आ गया, देखो कभी अभी कभी कभी वाले स्टेटमेंट में फंस जाओ तो हमेशा आंख बंद करके सोचना ठीक है कि क्या है ये। Facts obtained by direct examination of the document must not be confused result obtained by the reasoning. करेंगे भाई, ठीक है। देन उसके बाद मुझे लगता है अभी अपने दोस्तों को भी बुला के लाया है। बढ़िया बढ़िया बढ़िया, और और व्यूज। तीसरा, if the reasoning leaves any doubt the conclusion should be drawn by the constructive imagination. यदि तर्कना से कोई संदेह उत्पन्न होता है तो रचनात्मक कल्पना से निष्कर्ष।
ओके, देन चौथा स्टेटमेंट क्या बोल रहा है? चौथा स्टेटमेंट बोला historian should not invent what is not already exist, कोई दिक्कत नहीं। तो करेक्ट आंसर क्या होगा? देखो तीन स्टेटमेंट बिल्कुल सही साफ साफ दिख रहे हैं और एक स्टेटमेंट के अंदर दिक्कत है। ओके, आवाज के अंदर कोई दिक्कत है? प्लीज एक बार कंफर्म करो कमेंट सेक्शन। आवाज आ रही है ना? आवाज आ रही है ना सभी को? आवाज आ रही है? हाँ ठीक है, वॉइस क्लियर है ना? ऑल क्लियर है? क्लियर है? आवाज वगैरह क्लियर है? अब क्लियर। तो यहाँ पे करेक्ट आंसर क्या है? C is the correct answer. ये बोल रहा है कि अगर किसी चीज पे कोई डाउट है तो अपने आप बना दो कुछ भी, है ना। ये बोल रहा है कि if the reasoning leaves any doubt the conclusion should be drawn by the constructive imagination. अरे डाउट है तो अपने आप कैसे बना सकते हो? बना सकते हैं ना, ऊपर डाउट है तो करेक्ट आंसर क्या है? सी। देन नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलो। Heuristic operations, which one of the following function of external criticism historical writing is external criticism? External criticism के बारे में बात कर रहा है, ओके, ध्यान से देखो। तो, uh, to establish the authorship of the document, कोई दिक्कत नहीं है। To carry out the interpretive criticism, external criticism के बारे में बात कर रहा है, ओके, तो एक्सटर्नल में इंटरनल नहीं होता है। To determine the place of the document, to fix the time of the document, the exact date, month of and year of writing. देखो ह्यूरिस्टिक जो होता है, एक्सटर्नल जो होता है उसके अंदर नहीं, ओके। अब स्टिल वॉइस, वॉइस के अंदर स्टिल प्रॉब्लम है, प्रॉब्लम है वॉइस के अंदर।
करेक्ट आंसर क्या है इसका? Correct answer is to carry out the interpretive criticism. Interpretive नहीं होता है, एक्सटर्नल में इंटरप्रेटिव नहीं होता है, बाहर से सारी चीजें ये दिखाई जाती है कि बाहर से उसको फिक्स कर दो, ऑथरशिप उसकी फिक्स कर दो, प्लेस और डॉक्यूमेंट उसका फिक्स कर दो, टाइम उसका फिक्स कर दो, एग्जैक्ट डेट फिक्स कर दो, ठीक है, ये सब कर दो, ठीक है। आवाज वगैरह क्लियर है गाइस? एक बार एंड में कंफर्म कर दो, आवाज सब कुछ ठीक आ रही है? हाँ, नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। According to epigraphic epigraphic record, who among the following king of ancient India were accomplished musician? अभिलेख साक्ष्य के अनुसार प्राचीन भारत के निम्नलिखित में से कौन से नरेश कुशल संगीतज्ञ? बताओ। खारवेल, हर्षवर्धन, रुद्र, समुद्रगुप्त, कौन अकम्प्लिश्ड म्यूजिशियन थे? तो करेक्ट आंसर इज म्यूजिशियंस कौन थे? केवल दो लोग, दो लोग थे, खारवेल एंड हर्ष समुद्रगुप्त, बस ये दो लोग थे, बाकी नहीं थे। नोट डाउन कर लो, खारवेल एंड समुद्रगुप्त दो लोग म्यूजिशियन थे, बाकी इनमें से। नेक्स्ट देखो स्तूपा के बारे में, सांची स्तूपा हुआ ना सबसे बेस्ट, तो ये क्या बोल रहे हैं, वैसे गलत हो गया, आसानी से क्वेश्चन क्रैक हो रहा है। ये पहला स्टेटमेंट बोल रहा है कि the Buddha had enjoined the erection of stupas over his ashes, the customs of rearing stupas was pre Buddhist, the Jains also erected this form of memorial in earlier times, the extant Dhamek stupa of Sarnath is one of the oldest. हो गया आंसर आपका करेक्ट। हाँ, करेक्ट आंसर क्या है इसका? ओल्डेस्ट कौन सा है? ओल्डेस्ट, ओल्डेस्ट। तो correct answer is, correct answer is D को हटा दो, बाकी सारे ठीक है। तो A B C is the correct answer, तीन स्टेटमेंट सही है, ये आपका गलत है। नेक्स्ट क्वेश्चन, ट्रिब्यूटरीज। अरे ये तो ज्योग्राफी वाला क्वेश्चन पूछ दिया भाई, ज्योग्राफी वाला क्वेश्चन। प्रसिद्ध सिंधु नदी के निम्नलिखित में से कौन सी सहायक नदियां अफगानिस्तान में, which of the following tributaries of the celebrated river Sindhu were located in Afghanistan? तो पूरा ज्योग्राफी वाला क्वेश्चन, एक एलिमिनेट भी कर लो, एलिमिनेट हो पा रहा है? एक एलिमिनेट रास्ता आपको मालूम ही है, कुब्बा कुर्रम ये तो मालूम ही है, मालूम होना चाहिए, इतना मुश्किल क्वेश्चन है ये। तो करेक्ट आंसर क्या होगा? Correct answer is, it is C is the correct answer, Vitasta.
एंड बाकी सारा का सारा अफगानिस्तान। तो हरिद्र कुब्बा कुर्रम अफगानिस्तान के अंदर। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। Uh, Megasthenes' original record about India is lost. Some of his memories are preserved in the account of which of the following following. तो Megasthenes, Arrian, Diodorus, Heliodorus, Herodotus. Correct answer इसे क्या होगा? Correct answer is is Arrian and Diodorus. ये दो लोगों दो लोगों का मेगस्थनीज इंडिका वो जो लॉस्ट हो चुका है। तो correct answer is is next question की तरफ चलो। Next question, In the Aihole inscription of the Chalukya king Pulakeshin II, its composer Ravi Kirti describes himself as an equal. हाँ जी बताइए। आईहोल इंस्क्रिप्शन जो है चालुक्यन राजा कुल पुलकेशिन की, जो कि रवि कीर्ति के द्वारा कंपोज की गई है, वो किस तरीके से अपने आप को डिस्क्राइब करता है? Describes as an equal of equal of Bhairavi and Kalidas and Kalidas and D. Okay, Bhairavi और कालिदास के इक्वल अपने आप को बताया हुआ है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। Who among the following rulers of India has been devotee of Shiva? Bharat के निम्नलिखित में से कौन सा शासक शिव भक्त है? हर्षवर्धन, भोजा परमारा, गोविंद चंद्र गहड़वाला, चंद्रगुप्त टू। तो शिवा के कौन भक्त? तो correct answer is it is तीन लोग, हर्षवर्धन, भोजा प्रबाना, लोग जो है शिवा के भक्त है। नोट डाउन कर लो। नेक्स्ट क्वेश्चन, तो which of the following Puranas included Buddha in the list of avatars of Vishnu? निम्नलिखित में से किन पुराणों में बुद्ध के विष्णु अवतारों की सूची किया गया? अग्नि, भगवता, मत्स्य, वायु। बताओ करेक्ट आंसर क्या है? हाँ, चंद्रगुप्त टू वैष्णवाइट, बिल्कुल। तो correct answer is correct answer is Agni, Bhagavata and Matsya. So Buddha को इन लिस्ट ऑफ अवतार्स में बोला गया है, अग्नि, मत्स्य।
Ashokan rock edict containing 14 proclamations have been found in South India from which of the following sites? तो दक्षिण भारत के निम्नलिखित में से किन स्थलों में चौदह वाली अशोककालीन शिलालेख कहाँ पाए गए हैं? इरागड़ी एपी, राजामुला मुंदरगी एपी, मस्की या सारनाथ, सन्नति कर्नाटका। आइए, तो correct answer is it is Erragaddi and Sannati, यहाँ पे मिला हुआ A and D, Erragaddi Andhra Pradesh and Sannati Karnataka, यहाँ पे मिला हुआ है फोर्टीन, फोर्टीन जो रॉक एडिक्ट्स वहाँ यहाँ पे मिले हुए। अब सुल्तान अलाउद्दीन खिलजी के ऊपर क्वेश्चन है, क्वेश्चन को भी ध्यान से देखो, काफी आसान क्वेश्चन, ठीक है। सो क्वेश्चन को देखो, he how to say his prayer but he never fasted, then he prohibited drinking intoxicant as much as can, he agreed with the state as per Shariat. बताओ जल्दी। तो करेक्ट आंसर 49th का B is the correct answer, क्योंकि ये बोल रहा है कि मैरिज करना नोबल्स को जितना शादी करना चाहो जितना अलाउद्दीन के उलेमा के साथ वो एग्री करता था, ये हटा दो, सी को हटा दो, डी को हटा दो, डी को हटा दो, तो B is the correct answer, B is the correct answer. Okay, next question की तरफ चलते हैं। अमीर खुसरो ने काम लिखा हुआ है, उसके काम के बारे में बताइए, अमीर खुसरो के काम के बारे में बताइए। तो हशिद बेश्त, मतला अनवर, खजानुल फुतूह, नूह सिफर। आज ये नोएडा आ जाएगा, ठीक है, मैं इतनी बार ब्लॉक करूंगा ये नोएडा आ जाएगा, पक्की बात है, नोएडा मिलेगा। अभी जैसे मैं ऑफिस से बाहर निकलूंगा खड़ा हुआ मिलेगा और मेरे सामने साइंस जिंदाबाद, साइंस जिंदाबाद के नारे लगाए। Correct answer is C is the correct answer. तो सारे के सारे काम ही अमीर खुसरो के, हशिद बेश्त, मतला अनवर, खजानुल फुतूह, नौ नू सिफर। पेंटर कौन थे शाहजहां कोर्ट के अंदर, ये बताया गया है। दो चित्रकार जो है शाहजहां कोर्ट, कौन कौन से हैं? मोहम्मद नादिर समरकंदी, अब्दुल समा, अब्दुल समाद, मीर हाशिम सैयद अली। और ये गा, मैं गारंटेड बोल रहा हूँ, ये जो भी कोई है ना, ये अठारह साल से कम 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 की उम्र का है, गारंटेड है, सोलह सत्रह साल गारंटेड है, ठीक है। बच्चा है, जिसको हम बच्चा बोलते हैं।
Correct answer is, correct answer is it is केवल मोहम्मद नादिर समरकंदी और सॉरी मीर हाशिम दो हैं, कंदी और मीर हाशिम, बाकी के हुमायूं वाले हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन गुलबर्गा, देखो गुलबर्गा ऊपर क्वेश्चन है, feature of Jami mosque of Gulbarga, इसके फीचर्स बताने हैं। Indian and the Iranian style elements are so intertwined in it as it is to be. The whole structure is a vast pillared hall covered by a roof. There is open courtyard in it. The entire roof is covered by small domes arranged seven rows. भाई काफी मुश्किल क्वेश्चन। जामी मॉस्क जो बनाई गई थी गुलबर्गा के अंदर, उसके जो फीचर्स हैं उसके ऊपर क्वेश्चन, काफी मुश्किल क्वेश्चन है I would say. कि ऐसा क्वेश्चन पूछा गया है कि भाई उसका आ, क्या कोर्टयार्ड है उसके अंदर, क्या उसके अंदर पिलर्स हैं, रूफ कवर कर रही है, और रूफ को फिर स्मॉल डोम से कवर किया गया है, ये सब सारी चीज़ें पूछी। तो करेक्ट आंसर क्या है इसका? B is the correct answer. उसके अंदर ओपन कोर्टयार्ड नहीं है वगैरह के बारे में इतना बार बारे में इतना बात बात कर दिया तो यार्ड नहीं है, ठीक है, तो कोर्टयार्ड नहीं है, खुला प्रांगण नहीं। नेक्स्ट सूबा क्या बताना है करेक्टली मैच, पेयर कौन सा करेक्टली मैच्ड है ये बताओ। सूबा परगना सरकार वतन, सूबा परगना वरकार सरकार वतन, हाँ जी कितने चैनल है भाई इस पे, मैं तो हैरान रह गया, मतलब सात आठ बार मैं ब्लॉक कर चुका हूँ, सात आठ चैनल लिए बैठा हुआ है भाई, पता करने को ही नहीं है जिंदगी में, जिंदगी में सही में कुछ करने को नहीं लोग है ये, ये बताओ मुझे ऑनेस्टली बताओ, सही में कुछ नहीं करने के लिए। मतलब मानसिक स्थिति देख रहा हूँ इस इस स्टूडेंट की, अब तो मुझे ये भी ये भी यकीन होना शुरू हो गया है कि आप स्टूडेंट भी नहीं हो, ठीक है, मतलब मैं सात आठ बार ब्लॉक कर चुका हूँ भाई, कहाँ जाऊँ, कैसे ब्लॉक कर रहा हूँ, ठीक है। सेशन तो मैं एंड नहीं करने वाला, सेशन तो सौ क्वेश्चन होंगे तभी एंड होगा। हाँ मतलब कितनी मार खाई आज मम्मी से, मुझे ये बताओ, जो भी कोई है, मम्मी से मार खाई है, पापा से मार खाई है, टीचर से मार खाई है, मार खाई है, हिस्ट्री का होमवर्क नहीं किया इसलिए मार खाई है, हिस्ट्री का होमवर्क नहीं किया किस वजह से मार खाई है, पॉल साइंस का किसका होमवर्क नहीं किया आज, हाँ, और छेड़ किन स्टूडेंट्स को रहा है, मतलब उन स्टूडेंट छेड़ रहा है जो असिस्टेंट प्रोफेसर बने, प्रोफेसर बनेंगे भाई, वो अपना करेंगे, अपना करो तुम। मतलब अगर मैं अगर मैं ये भी सोच के चलूँ कि ये ये बड़ा इंसान है कोई और ये बिल्कुल ही करता है हिस्ट्री सब्जेक्ट को, ये जो लिबरल आर्ट्स वाले, तो क्यों ये स्टूडेंट्स अपना कर रहे हैं, इनको जेआरएफ निकालना है, पीएचडी परस्यू करनी है और मैच्योर इंसान बनना है, को असिस्टेंट प्रोफेसर बनना है, जो आपके पास जो कॉलेज होगा वहाँ पे जाके ये पढ़ाएंगे लोग, तो ये अपना ज़िंदगी में अच्छा कर लेंगे, ठीक है, वो गारंटेड है, अपना ज़िंदगी में अच्छा कर लेंगे, सिंसियर हैं, इस क्लास के अंदर रोज़ आते हैं। पर क्या कर रहे हो यहाँ बार बार अलग अलग आईडी से आते हैं। तो करेक्टली मैच्ड कौन सा पेयर है? केवल दो पेयर करेक्टली मैच्ड है। परगना के अंदर सरदार नहीं होता था, सरदार तो कोई था ही नहीं वैसे भी, ठीक है। और दूसरी कौन सी है? आ, वतन, वतनदार, वतनदार ये भी नहीं, फौजदार, A and C, A is the correct answer. चलो आगे की तरफ चलते हैं। हाँ जी, आगे की तरफ चलते हैं। मुगल एक्सपेडिशन बल्क और बदख्शान के अंदर, मुगल एक्सपेडिशन बल्क और बदख्शान, देखो इस क्वेश्चन को। Proclaimed desire on the part of the Mughal emperors to recover their ancestral land, Samarkand, Babur का सपना। अरे हम हमने नहीं देखना भाई जेई का पेपर, हमने यूजीसी का पेपर देखना है, हम क्यों जेई का पेपर देखेंगे? और इनफैक्ट आप क्यों यूजीसी के क्वेश्चन देख रहे हो? क्वेश्चन देखो, क्वेश्चन तो करेक्ट आंसर यहाँ पे क्या है? C is the correct answer. Reason क्या है सी करेक्ट होने का? देखो इसके अंदर दारा शिकोह की बात कर रहा है, दारा शिकोह का कोई लेना देना नहीं था मुराद और औरंगजेब, जो मुराद है और औरंगजेब, तो यहाँ पे बोल रहा है कि शाहजहां डिजायर करता बल्कि बदख्शान मुराद को देने की डिजायर, ये दोनों गलत है, ठीक है। तो ये बल्क एंड बदख्शान का कैंपेन लॉन्च किया गया था 1646 के अंदर। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। तो क्वेश्चन किस चीज के ऊपर है? अकबर के ऊपर और अकबर के सिक्के मिंटिंग के ऊपर। तो Akbar minters were careful to maintain a high quality coinage, तो कोई दिक्कत नहीं स्टेटमेंट के अंदर। तो गोल्ड वाज पहला, देखो ऐसे स्टेटमेंट जो होते हैं हमेशा सही होते हैं। पहला जो स्टेटमेंट है, gold was nearly pure, silver never dropped below 96% pure and copper coins remained of high purity. There was free और open minting system. In 1595 there were total, आओ जल्दी।
बताओ। Correct answer is it is B is the correct answer. यहाँ पे जो है यस 96 मिनट्स, 96 तो क्लास के अंदर ही पढ़ाया हुआ था, मिनट्स 96 नहीं थे, मिनट्स एक्चुअली थर्टीज में थे, थर्टी फोर्टीज में थे, 96 तो मिनट्स थे भी नहीं, तो ये गलत हो जाता। तो ये तीन स्टेटमेंट सही है और ये वाला चौथा पर गलत है। प्योर, प्योर होते थे 96% प्योर, ठीक है, एंड कॉपर कॉइन्स भी काफी अच्छे थे, तो ये सब बताया हुआ है। फ्री और ओपन मिंटिंग सिस्टम था। नेक्स्ट क्वेश्चन कासिम खान के ऊपर, कासिम खान के ऊपर दो बार क्वेश्चन आया हुआ है, ध्यान से देखो। Qasim Khan, Qasim Khan was chosen to be the superintendent of building of Agra Fort because of his as well as was later made governor of Agra Fort. Uh, Father Monserrate comments that he was raised that exalted dignity, the humble position. 83 Akbar appointed eight people to look after the royal building jointly, one of whom हाँ जी, हिंदी के अंदर भी देखिए, कासिम खान को उसके सैन्य अभियंता के साथ साथ भवन निर्माता के रूप में भी ख्याति के कारण आगरा किले के इमारत का अध्यक्ष चुना गया था। बाद में उसे आगरा किले का शासक बनाया गया था। फादर मॉन्सेराटी टिप्पणी करते कि वह एक ऊंचे पद के विनम्र ऊंचे पद के विनम्र पद से उस उच्च पद पर आसीन हुआ था। देन पंद्रह सौ तिरासी में अकबर ने शाही इमारत की देखभाल के लिए संयुक्त रूप से आठ लोगों को नियुक्त। Correct answer is it is C is the correct answer, B is the correct answer. तो इस क्वेश्चन के अंदर क्या दिक्कत है, एक बार देख लो भाई, इस क्वेश्चन के अंदर क्या दिक्कत है। आ, जो स्टेटमेंट है पहला तो बिल्कुल ठीक है, कासिम खान मिलिट्री इंजीनियर थे, अकबर भी काफी कायल थे उन, और आगरा फोर्ट गवर्नर बना दिया गया था। फादर मॉन्सेराटी स्टेटमेंट सही। 1583 में अकबर ने आठ लोगों को अपॉइंट किया था रॉयल बिल्डिंग को देखने के लिए, रॉयल रॉयल बिल्डिंग फोर्ट आती लेना। ये तीन स्टेटमेंट ठीक है, चौथा पर गलत है। नेक्स्ट क्वेश्चन 57 पे तरफ, तरफ चलते हैं। इंग्लिश एजुकेशन क्या इंपैक्ट हुआ था इंग्लिश एजुकेशन का इंडिया के ऊपर, इंडिया के आइडियाज के ऊपर, वो क्वेश्चन है। English education open the flood gates of the western ideas which almost overwhelmed at the beginning. ध्यान से देखो इस क्वेश्चन। हाँ, English education opened the floodgates of the Western ideas, which almost overwhelmed at, at the beginning. Acceptance of the Western ideas came the medium of English was synonymous to the acceptance of the British rule. It immediately aroused the consciousness of the people against the British authority. It infused the spirit of rationalism that led to the revolt of.
हिंदी के अंदर भी देखो, अंग्रेजी शिक्षा का हिंदुस्तान के ऊपर प्रभाव, इसके ऊपर क्वेश्चन। हाँ जी, तो करेक्ट आंसर इज, क्या करेक्ट आंसर है, समझ गए ना क्वेश्चन, प्रभाव के ऊपर। तो correct answer is B the correct answer. Reason क्या है बी करेक्ट होने का, जो ये बोला जा रहा है वेस्टर्न आइडियाज एक्सेप्ट कर रहे हो तो एक्सेप्ट कर रहे हो, स्टेटली अराउज नहीं कॉन्शियसनेस। कांग्रेस तो बहुत ही बहुत लेट आए थे, एजुकेशन बहुत पहले आ चुकी थी, काफ़ी लेट, काफ़ी टाइम पीरियड हो गया। बी सी को हटा दो, आपका आंसर आ गया, आपका आंसर आ गया। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। फिफ्टी एट्थ क्वेश्चन है थियोसॉफिकल सोसाइटी के ऊपर। थियोसॉफिकल सोसाइटी यानी बेसेंट, ओके, थियोसॉफिकल सोसाइटी के ऊपर क्वेश्चन है, इसको ध्यान से देखो, आंसर करो फिर। To form a universal brotherhood of men, to promote the study of ancient religious philosophies and sciences, to proclaim the supremacy of Christian doctrines, divine power. तो करेक्ट आंसर क्या है इसका? A is the correct answer, क्योंकि ये बोल रहा है क्रिश्चियन डॉक्ट्रिन की सुप्रीमेसी को मेंटेन करना है, वो उसका कोई पर्पस नहीं था, ईसाई धर्म के सर्वोच्च दिखाने का कोई उद्देश्य नहीं। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन प्रेमचंद के ऊपर क्वेश्चन है, ध्यान से देखो। हाँ भाई, शिफ्ट टू करना है, टाइपिंग के लिए दिया हुआ है, रुको। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, देखो Premchand was among the first to portray Dalit as independent characters, both as a part of poor and with their particular problems. Uh, Premchand works to political time. Premchand's novel reflects surrender to the ideological tradition of the Hindu religion. One of the Premchand last and most often was first published in 1935 and later appeared in. Uh, बताओ करेक्ट आंसर क्या है? आज ऐसा हुआ है कमेंट सेक्शन, कादिर सर आ गए, कादिर सर बोल रहे ज्योति क्यों, हाँ क्या हो रहा है आज, हाँ, <laughs> ये बताओ मुझे। अभी तो एक बच्चे को डील किए और एक अब बड़ा आ गया है, वो ये बातें कर रहा है, कल भी यही हुआ था। हाँ बताओ करेक्ट आंसर क्या है इसका? कमेंट सेक्शन से क्यूट दिख गए लोग, कमेंट सेक्शन से कोई कैसे क्यूट दिख सकता है मुझे ये बताओ पहले।
Correct answer is, correct answer is A is the correct answer. तो एलिमिनेट करने की कोशिश करो भाई। ये बोल रहा है कि आ, क्या क्या बोल रहा है इसके अंदर, ये बोला जा रहा है कि पॉलिटिकल और सोशल मूवमेंट इंस्पायर्ड नहीं थे और सरेंडर कर दिया था, नहीं क्रिटिसाइज किया था भाई, इनको तो क्रिटिसाइज किया था। तो बी बी हटा दो, ये आपका आंसर, आंसर इज ए। प्रेमचंद के ऊपर लगातार क्वेश्चन आया था, इसमें भी आया था, बीस में भी आया था। Historical method is a complex process. Historical method is a complex process involving the search for source of information, its critical evaluation, synthesis and exposition. Reasoning should be done if the basis of proposition is made. The cult of the document, especially the official document, largely to on rank. Oswald Spengler's philosophy of history opens with the vehement attack on the European periodization of the history. Hindi के अंदर भी क्वेश्चन को देखो, इसको इतिहास लेखन कैसे किया जाता है और कौन कौन से लोग हैं, क्या क्या स्टेटमेंट वो दे रहे हैं। तो करेक्ट आंसर क्या होगा इसका? Correct answer is it is B is the correct answer. तो एक स्टेटमेंट गलत है, क्या गलत है वो? रीजनिंग तभी, कंजक्चर तो होता ही नहीं है भाई हिस्ट्री के अंदर, के अंदर कंजक्चर नहीं होता है, ऐसे कोई रैंडमली आप कुछ नहीं कर सकते हो। ओके, ये बोल रहा है कि रीजनिंग हमें तब करनी चाहिए जब कंजक्चर हो, ठीक है, कंजक्चर ही नहीं करना चाहिए, कंजक्चर नहीं होता है, कंजक्चर मतलब कुछ भी अपने आप से हिसाब से लगा देना, ठीक है। तो इसी वजह से B is the correct answer, ये हटा दो, बाकी सारे स्टेटमेंट सही है। ईश्वर चंद्र विद्यासागर के ऊपर क्वेश्चन है, ईश्वर सागर, तो Ishwar Chandra Vidyasagar cardinal of his efforts towards social intellectual awakening was humanity. And second statement बोल रहा है he did not believe in the efficacy of reinterpreting the age old scriptures. He made untiring efforts for the spread of modern scientific vernacular education. He worked for social reforms based on humanity. Correct answer क्या है इकसठवें का? समझ गए ना इस क्वेश्चन को? काफी आसान क्वेश्चन है, हमने कल परसों भी किया था ये। तो क्वेश्चन के अंदर दिक्कत क्या है? क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है A is the correct answer. क्या है ये बोल रहा है कि जो स्क्रिप्चर्स है उनके हिसाब से नहीं चलना है। राजा राम मोहन रॉय हो गए, ईश्वर चंद्र विद्यासागर हो गए, सब स्क्रिप्चर के हिसाब से चलते थे, स्क्रिप्चर के हिसाब से लोगों को कन्विंस करते। तो बी को हटा दो, बाकी सारे स्टेटमेंट। सिक्सटी सेकेंड महेंद्र लाल सरकार के ऊपर क्वेश्चन और यूरोप। ये बताओ कितने लोगों को ब्लॉक करूं मैं? तो मैं सात आठ बार एक बंदे को ब्लॉक करके बैठा, कादिर हुसैन चालू हो गए, पढ़ना है बच्चे <laughs> लोगों को ब्लॉक करूं यार।
तो करेक्ट आंसर क्या होगा इसका? Correct answer is D is the correct answer. Reason क्या है? uh, ये बोल रहा है कि ना स्टेट जो थी साइंसेस की एंथ्रोपिक थी उसको प्रमोट करी थी, ये गलत है, क्योंकि हिंदुस्तानी को तो उन्होंने प्रमोट ही नहीं किया, कभी उसको बढ़ावा ही नहीं दिया, तो सी को हटा दो, बाकी सारे स्टेटमेंट सही है। महेंद्र सरकार का राष्ट्रवाद है, नेशनलिज्म जो है उनका साइंस उसका उनको मैच कर दो भाई सिंबल्स को। आदिनाथ हो गया, मल्ला मल्लीनाथ हो गया, महावीरा हो गया, पार्श्वनाथ हो गया, मैच कर दीजिए, मैच कर दो। तो correct answer is, correct answer is it is B correct answer. So Adinath हो गए पिक्चर, देन मल्लीनाथ हो गए आपके आदिनाथ बाद महा सरपेंट। तो correct answer B. Next question की तरफ चलते हैं। Standard burial, coffin burial, joint burial, urn burial, ताबूत शासन, विस्तृत शासन, संयुक्त समाधान, कलश समाधान, कहाँ कहाँ पे मिला हुआ है, कहाँ कहाँ पे मिला हुआ है? तो correct answer is it is C is the correct answer. तो कहाँ पे मिला है? कॉफिन ब्यूरियल मिला है हड़प्पा में, उसके बाद एक्सटेंडेड ब्यूरियल कहाँ मिला है? सनौली में, उसके बाद जॉइंट ब्यूरियल कहाँ मिला है? लोथल में, अर्न ब्यूरियल मिला है आपका मोहनजोदाड़ो में। मैच कर दो किस चीज के ऊपर किताब लिखी हुई है। आ, भवन कोशा, भवन कोशा तो भाई भवन के ऊपर ही लिखी होगी, आर्किटेक्चर नहीं, पर ब्रजातिका, दशारूपका, मनसारा, बताओ करेक्ट आंसर क्या है? भुवन, अच्छा भुवन है वो, ए भुवन, बृहजता का, दशारूपा का, मनासारा, ठीक है, बृहजता का हो जाएगा, बृहजता का हो जाएगा, है ना। हाँ, तो correct answer is B is the correct answer. तो बृहजता का क्या हो गया? देन उसका भुवन कोशा, भुवन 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 ज्योग्राफी, मुझे लगा भवन, भवन तो आर्किटेक्चर, ज्योग्राफी। देन उसके बाद हम चलते हैं दशरूपा की तरफ, दशरूपा ड्रामेटोलॉजी, दशरूपा सारा आप आर्किटेक्चर। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। टर्म्स और मीनिंग, आईवा, बरदारी, काशिकारी, ट्रिबेट।
ट्रिबेट तो पता होना चाहिए, और आर्क्यूएट ट्रिबेट आई थिंक इसी से हो जाएगा आपका। हाँ correct answer is A is the correct answer. देखो ट्रिबेट क्या होता है, आर्क्यूएट क्या होता है, जिसके अंदर आर्चेज होती है, क्या होता है लिंटल, ये होता है ट्रिबेट। देन उसके बाद आईवा क्या होता है, आईवा होता है पिलर्ड गैलरी। बरदारी क्या होता है, बरदारी होता है आपका काशी करकारी होता है, ब्लैक वाली टाइल्स। नेक्स्ट क्वेश्चन, फिरदौस मखानी कौन थे? बाबर। उन्होंने लिखी हुई बाबरनामा, जिसको पर्शियन के अंदर ट्रांसलेट किया गया था। किस पर्शियन के अंदर किसने ट्रांसलेट किया था? Correct answer is Abdul Rahim Khan Khanan. Next question, Inayat Khan, Bhimsen, Mohammad Kazim, Mohammad Waris. Match कर दो, बहुत सिंपल क्वेश्चन है। पेयर बताना, अच्छा पेयर बताना है कौन सा इनकरेक्टली मैच्ड है, कौन सा इनकरेक्टली मैच्ड है? डी बहार आजम, लाला टिकचंद, ये गलत, बाकी सारे सही। फिलोसफर्स ऑफ हिस्ट्री, उनके काम लिखे हुए हैं। मार्क ब्लॉक का काम कौन सा है, साफ साफ दिया हुआ है। हो गया, हो गया नहीं हो गया? एनी सिंपल क्वेश्चन, देखो सिंपल सिंपल क्वेश्चन है, आपने उस दिन हिस्टोग्राफी क्लास कर ली, आपके सारे क्वेश्चन सॉल्व होना शुरू हो गए। तो करेक्ट आंसर क्या है इसका? करेक्ट आंसर है बी। मार्क ब्लॉक ने क्या लिखा हुआ है? हिस्टोरियंस क्राफ्ट। मिशेल फोको ने क्या लिखा हुआ है? Archaeology of the knowledge. Edward Said ने क्या लिखा हुआ है? कल्चर एंड इम्पायर ने मेटा हिस्ट्री लिखा हुआ है। आरजी कॉलिंगवुड ने क्या लिखा है बताइए आपको? आरजी कॉलिंगवुड किस चीज के बारे में लिखते हैं? पीकू पारेख किस चीज के बारे में लिखते हैं? दीपेश चक्रवर्ती किसमें लिखते हैं? एरिक हॉब्सबॉम ने क्या लिखा हुआ है? कर दोगे ना सॉल्व, मुश्किल नहीं है ना बिल्कुल भी। तो अब C is the correct answer. RG Collingwood ने क्या लिखा हुआ है? आरजी कॉलिंगवुड ने लिखा हुआ है, हाँ सॉरी, हाँ आइडियाज ऑफ हिस्ट्री था यहाँ पे, ideas of India. RG Collingwood ideas of history, Bhikhu Parekh Gandhi ji हो गए। देन उसके बाद दीपेश चक्रवर्ती ने क्या लिखा हुआ है? कॉलिंग ऑफ हिस्ट्री, हॉब्सबॉम ने ऑन हिस्ट्री। नेक्स्ट, ड्रामेटिस्ट और प्ले, गिरीश कर्नाड ने क्या लिखा? गिरीश कर्नाड बहुत फेमस है। गिरीश कर्नाड ने क्या लिखा हुआ है? धर्मवीर भारती ने क्या लिखा? विजय तेंदुलकर ने क्या लिखा? हबीब तनवीर ने क्या लिखा हुआ है? बताओ जल्दी। पुष्प पुष्पेंद्र घोष, क्या चाहते हो? बोला तो भाई आपसे कि 2021 का जो शिफ्ट वाला टू को शिफ्ट टू का क्वेश्चन वो हम कराएंगे, क्वेश्चन पेपर कराएंगे, थोड़ा वेट तो करो भाई, टाइपिंग पे तो जाने दो, टाइपिंग पे आने तो दो उसको। करेक्ट आंसर क्या है? धर्मवीर भारती ने कौन सा प्ले लिखा हुआ है? अंधा युग। विजय तेंदुलकर ने क्या लिखा हुआ है? घासी राम कोतवाल। के बाद गिरीश कर्नाड ने क्या लिखा है? हयाद हयादन और आगरा बाजार हबीब तनवीर।
हाँ जी बताओ, not correctly matched, not correctly matched. Surendranath Banerjee ने कौन सा लिखा हुआ है, वैलेंटाइन शिरोल ने कौन सा लिखा हुआ है, सुभाष चंद्र बोस कौन सा लिखा हुआ है, शाहनवाज खान ने कौन सा लिखा हुआ है। तो correct answer is it is B. So Valentine Chirol की तो नहीं है, वैलेंटाइन शिरोल की तो कौन किसकी है जल्दी बताओ। लेगेसी ऑफ लोकमान्य किसी किताब है, कमेंट सेक्शन बताना आपको। द लेगेसी ऑफ लोकमान्य की किताब है, जल्दी बताओ। इतने हम नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। Alexander leaves India, burning of Persepolis, Alexander completes conquest of Iran beyond Kush, partition of Alexander empire at Triparsis, Triparsis. बताओ chronological legacy of Lokmanya. अभी मैं वेट कर रहा हूं, किसी ने क्या है। करेक्ट आंसर क्या है इसका? Correct answer is it is, हाँ, is the correct answer. तो इसका ऑर्डर क्या होगा? अलेक्जेंडर अपनी आर्मी को लेकर इंडस पे कहाँ पहुंचते हैं? तीन सौ पच्चीस छब्बीस के अंदर पहुंचते हैं। देन ईयर तीन सौ तीस के अंदर अलेक्जेंडर ने कॉन्कर किया हुआ था, आर्चमेड पर्शियन कॉन्कर किया था उनके उनके रूलर को, ठीक है, वो रूल उन्होंने कॉन्कर कर लिया था। फिर हिंदू कुश के अंदर एंटर करते तीन सौ उनतीस भी। पार्टीशन कब हुआ था त्रिपुर का? तीन सौ इक्कीस के अंदर पार्टीशन। तो ये ऑर्डर है, ऑर्डर नहीं है ये इवेंट के हिसाब से है, जो भी इवेंट दिए हुए उसके हिसाब से, ऑर्डर नहीं है, ठीक है। तो एंटर किए थे वो तीन सौ छब्बीस में, पर्शियन एम्पायर उससे पहले कॉन्कर कर लिया, ठीक है। के बाद इंडियन सब कॉन्टिनेंट किए थे कॉन्कर करके वो, और सबसे आखिरी में पार्टीशन हुआ था उन एम्पायर का, ठीक है। ऑर्डर है थियोडर एल शाह, बहुत बढ़िया, बहुत देर। नेक्स्ट क्वेश्चन, तो अगेन क्रोनोलॉजिकली अरेंज करना है। जो थर्टींथ रॉक एडिक्ट है उसके अंदर ये मेंशन किया है कि अकबर जो अशोका है कैसे कैसे कॉन्कर किया, ग्रीक किंग्स के बारे में मेंशन किया हुआ है, सॉरी हाँ ग्रीक किंग्स के बारे में मेंशन किया हुआ है और उसमें बोला हुआ है कैसे वो फिगर करते हैं।
हाँ जी बताओ करेक्ट आंसर क्या है? करेक्ट आंसर है C is the correct answer. तो ऑर्डर क्या है इसका? ये रहा order, C is the correct answer. Order क्या है? देखो ये ऑर्डर है, ऐसे आते हैं। ओके, टॉलमी आ जाएगा, एंटोनियस आ जाएगा, मगस आ जाएगा, अलेक्जेंडर आ जाएगा, इस तरीके से मेंशन किया हुआ, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, जो किंगडम्स है दक्षिण पथा में समुद्रगुप्त के द्वारा कॉन्कर किए गए थे और इलाहाबाद पिलर बारे मेंशन, तो इलाहाबाद पिलर इंस्क्रिप्शन में कैसे मेंशन किया हुआ है, कैसे ऑर्डर है वो? देवरथा, देवरथ, देवराष्ट्र, कांची, पिशातपुरा, वेंगी, कैसे मेंशन है वो? B is the correct answer. तो कैसे मेंशन है? ये जो बीसवीं लाइन है ना, उन्नीसवीं लाइन इलाहाबाद पिलर में इस तरीके से मेंशन किया हुआ है कि कैसे कैसे कॉन्कर किया, ठीक है। दक्षिण पते का राजा को महेंद्र कोशाला हो गए, फिर व्याग राजा हो गए, मकंत के दिन मंत्र राजा हो गए, अग्नि हो गए पूरी के, then सवदमित्र कमाना हो गए, कांची के राजा हो गए, पलका के, कुबेर हो गए, देवराष्ट्र के हो गए, कुछ तरीके से मेंशन किया हुआ है। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। क्रोनोलॉजिकली अरेंज करना है निजामुद्दीन औलिया, मोइन को, सलीम चिश्ती को, गेसु दराज को, तो क्रोनोलॉजिकली अरेंज करना। सूफी सूफी चिश्ती सूफी है, तो क्रोनोलॉजिकली अरेंज करना। तो सबसे पहले कौन है इसके अंदर? सबसे पहले है मोइनुद्दीन चिश्ती, क्या सबसे आखिरी कौन सा है? सलीम चिश्ती, अकबर के टाइम पीरियड वाले, गेसु दराज बीच वाले हो गए। तो मोइनुद्दीन चिश्ती सबसे पहले हो गए ग्यारह सौ बयालीस से बारह सौ पैंतालीस, बारह सौ पैंतीस, निजामुद्दीन औलिया बारह सौ अड़तीस से तेरह सौ पच्चीस, गेसु दराज तेरह सौ इक्कीस बाईस, सलीम चिश्ती सबसे आखिरी चौदह सौ अट्ठाईस अठहत्तर पंद्रह सौ। अरेंज कर दो ट्रैवलर्स को, Sidi Ali Rais, Alberuni, William Fitch, Ibn Battuta को अरेंज कर दो। Sidi Ali Rais, Alberuni, William Finch, उसके बाद Ibn Battuta. Correct answer is C. क्या ऑर्डर है? सबसे पहले कौन है इसमें? अलबरूनी, अलबरूनी है सबसे पहले, उसके बाद विलियम फिच, ठीक है, क्या ऑर्डर है? अलबरूनी सबसे पहले, फिर Battuta, Sidi Ali Rais Ottoman admiral थे थे और ये आए हुए थे चौदह सौ अट्ठानवे से जहांगीर के टाइम पीरियड पे आए। फिर उसके बाद विलियम फिंच, अगेन ये भी जहांगीर के टाइम पीरियड पे। नेक्स्ट मॉन्यूमेंट से क्रोनोलॉजिकली अरेंज करना है। अकबर का टॉम सिकंदरा, गोल गुंबद हो गया, देन उसके बाद शेख सलीम चिश्ती का टॉम हो गया, चार मीनार हो गया। क्रोनोलॉजिकली सर साढ़े पाँच हुआ, फिर साढ़े पाँच होने जा रहे हो तो।
Correct answer is it is D is the correct answer. So यहाँ पे ऑर्डर देख लो, सलीम चिश्ती टॉम सबसे पहले, चार मीनार हैदराबाद के अंदर में अकबर का टॉम सिकंदरा और गोल गुंबद बीजापुर सबसे आगे। अरेंज कर दो क्रोनोलॉजिकली मुगल एम्परर्स को, मुगल एम्परर्स को क्रोनोलॉजिकली अरेंज कर। Correct answer is it is C is the correct answer. सबसे पहले कौन आ जाएगा? बहादुर शाह, जहानदार शाह, फारूक सियार, रफीउल दर्जा, रफीउल दौलत, फिर answer C. Correct chronological order. Bengal Criminal Law Amendment Act, Bengal Suppression of Terrorist Outrages Act, Bengal Emergency Power Ordinance, Bengal Criminal Law Amendment. Correct answer is it is A. तो सबसे पहले Bengal Criminal Law Amendment Act, अब Bengal Criminal Law Amendment Act 1924, Bengal Criminal Law Amendment Act 1925 में भी था, ठीक है। हाँ, क्रिमिनल लॉ अमेंडमेंट ऑर्डिनेंस, फिर एक्ट आया 1925 में, suppression of terrorist act 1932, और फिर बंगाल इमरजेंसी पावर ऑर्डिनेंस 1932, उसके बाद। तो ये ऑर्डर है। सिंपल क्वेश्चन, कितनी बार किया हुआ ये? क्या बफरिंग हुई? बफरिंग हुई? Correct answer is D is the correct answer. सबसे पहले क्या आएगा? इन्फेंटिसाइड 1803, देन उसके बाद हम मूव ऑन करते हैं 43। Correct answer, the correct answer. Arrange कर दो पॉलिटिकल एसोसिएशंस को, पॉलिटिकल एसोसिएशंस को। तो correct answer is D is the correct answer. तो कैसे कैसे अरेंज करना है? बॉम्बे एसोसिएशन चार सौ इक्यावन, ठीक है, पूना सार्वजनिक सभा अठारह सौ सड़सठ, मद्रास महाजन सभा eighteen eighty four, Bombay president five. Next question, तो आसान क्वेश्चन, एक ही चीज के बारे में बात की जा रही है। Oldest painting of Ajanta are datable to the second and first century. Logically the painting number one and two are the last in the and pertain to the. तो किसके बारे में बात की जा रही है? एक ही चीज के बारे में बात की जा रही है, लेकिन वो उसको एक्सप्लेन नहीं कर रहा है। ओल्डेस्ट पेंटिंग ऑफ ये बोल रहा है और सेकंड आएगा, लॉजिकली बताओगे तो last. मतलब अलग अलग चीज के बारे में बात की जा रही है, है तो वहीं पे ही बात तो उसी के बारे में ही कर रहा है, लेकिन उसमें बोल रहा है कि सबसे पहले ओल्ड वो है और केव नंबर वन और टू है वो लास्ट में आती है, तो तो इसे B the correct answer. Next question की तरफ चलते हैं। Rajshekhara wrote a drama entitled Balya Ramayana, was the teacher of Pratihara king. Correct answer is it is C is the correct answer, क्योंकि कोर्ट पोएट थे, court poet. Next, from Nalanda copper plate we learn that Pala Devapala donated five villages for the upkeep of the Bauddha Viraha, uh, Bauddha Vihara at Nalanda, built by Baliputra Deva, the king of uh, Suvarnadvipa and Yavabhumi. Is unique testimony to the long intercourse maintained by the Sailendras with their motherhood. Perfect way में explain. Voice issue है अभी भी, बस हो गए। <laughs> तो करेक्ट आंसर है A is the correct answer. Perfect way में एक्सप्लेन किया जा रहा है, परफेक्ट वे। नादिर शाह आया दिल्ली के अंदर, लोगों को टेरराइज करके चला गया और उसने मेमोरी दिला दी तैमूर के इन्वेजन की थर्टीन ऑलमोस्ट साल बाद आया, तीन सौ चालीस साल बाद। नादिर शाह ने on the other hand did not annex the Trans Indus province, लेकिन उसने एनेक्स किया था। तो करेक्ट आंसर क्या होगा? करेक्ट आंसर ने अनेक्स किया था, दस वाला उधर रीजन अनेक्स किया था। Next question, no other leader, leader succeeded in arousing and mobilizing the depressed classes for their own development as B R Ambedkar. Okay, for he gave them a sense of their own identity. B R Ambedkar's whole being was in articulate protest against a order which condemned him and his people to live a life of social deprivation and psychological insult. तो क्या एक ही बारे बात नहीं हो रही? हाँ, बारे बात नहीं हो रही, क्या वो परफेक्ट वे में एक्सप्लेन नहीं कर रहा है? Correct answer yes, perfect way में कर रहा है, एक ही चीज के बारे में बात भी हो रही है। History refers to both the subject matter and thought process. Then उसके बाद thought process of historical thinking involves raising questions, marshalling evidence, discerning patterns in the evidence and critiquing the narrative written. Session को लाइक भी कर दो भाई, सभी के सभी स्टूडेंट को लाइक कर दो जितने क्लास के अंदर। ओके, सभी के सभी स्टूडेंट्स लाइक भी कर दो, सेशन लाइक कर दो, चैनल को सब्सक्राइब कर लो जो भी कोई नए स्टूडेंट। तो करेक्ट आंसर इज ये दोनों परफेक्ट में एक्सप्लेन कर रहे हैं, उसके बारे में बात हो रही है। A is the correct answer. Eighty ninth again historiography related, pride, गर्व, अहंकार, सहानुभूति, विद्वेष, व्यक्तिगत प्रतिद्वंद्विता, राजनीतिक मतभेद, सामाजिक विभेद, धार्मिक विवाद या देशभक्ति भावना की व्यक्ति को मूल अभिलेखों में करता रहता है, बारे में एक्सप्लेन।
ओके, तो करेक्ट आंसर क्या हुआ? करेक्ट आंसर नहीं, वो एक्सप्लेन नहीं कर रहा है उस चीज़ के बारे में, ठीक है। आ, आगे जो बात हो रही है मतलब कनेक्ट तो उस चीज़ से कर रहा है, एक्सप्लेन किया जा रहा है एक तरीके से तो कर रहा है यार, फिर भी भी दिया है, मतलब कि राजनीतिक मतभेद है, पर्सनल राइवलरी, राइवलरी है, प्राइड है, वेनिटी है, सिंपैथी है। इससे क्या करता है कि जो इंडिविजुअल होता है अपने आउट कर देता है। सेकंड स्टेटमेंट बोल रहा है कि ग्रे जोन होता है स्कॉलरशिप और पॉलिटिकल स्टेटमेंट के बीच में, और वो ही हिस्टोरियंस को अफेक्ट करता है, because they have been used from time to time immemorial to legitimize claims of politicians. Explain कर रहा है, फिर भी भी दिया हुआ है। चलो भाई, Uh, from about 1715, Bengali merchant preferred to opt for English carriage service and utilize English vessels uh, from their free tariff. In entrusting their goods to private English ships, they were in fact entrusting goods to the company whose privileges private Englishmen enjoyed. Dadni merchant नाम तो आपने सुना ही। हाँ जी, correct answer is it is A is the correct answer, क्योंकि दोनों स्टेटमेंट एक दूसरे के बारे में एक्सप्लेन कर रहे हैं कि वो उनको पैसा देते थे, वो उनके लिए। नेक्स्ट पैराग्राफ देख लो, पैराग्राफ पैराग्राफ देख लो। हालांकि पैराग्राफ से कुछ पैराग्राफ सही है, स्पेशली जो आपके लास्ट पार्ट है ना, ये डेस्पोटिक मोनार्की, एस्टैब्लिश्ड अपस्टार्ट्स, ये पैराग्राफ से पूछे हुए हैं। ओके, पैराग्राफ देख लो, फिर इसको करते हैं आगे क्वेश्चन। हिंदी के अंदर भी देख लीजिए, ये जो आखिरी के तीन स्टेटमेंट है ना, ये वाले, ये वाले, ये वाले, ये पैराग्राफ से पूछे हुए हैं, बाकी कुछ नहीं। चलो, Burney's purpose of writing Tarikh Firoz Shahi, Burney का पर्पस क्या था तारीख फिरोज शाही लिखने का, और क्या करना था उसको? शरिया को प्रोटेक्ट करना था, मोहम्मद बिन तुगलक को प्लीज करना था, फिरोज को खुश करना था, ये हाईलाइट करने थे इल्तुतमिश सिकंदर के इवेंट, ये तो कवर भी नहीं किया उसने। हाँ, तो उसको फिरोज को प्लीज करना था क्योंकि उसी के टाइम पीरियड पे उसने लिखी थी। बर्नी की history, the book of Burney, कौन सी हिस्ट्री बर्नी की? तो name the book of Burney which is a history of the Delhi Sultanate from the point where Minhaj Siraj left the book. कौन सी किताब है वो? तज़िल मसीर, तारीख फिरोज शाही, फतिया है ब्रियई, तबकाते शाही। तो कौन सी है? तारीख फिरोज शाही, फतवा जहानदारी, तारीख फिरोज शाही, दो किताब है। तारीख फिरोज शाही में ही दिल्ली सल्तनत के बारे में लिखा हुआ है। मिनाज सिराज की किताब का नाम क्या है? मिनाज सिराज की किताब का नाम क्या है?
मिनहाजुस सिराज की किताब का नाम है तबकाते नसीर। के देन बर्नी की राइटिंग कैसी है? बर्नी की राइटिंग का तरीका कैसा है? Burney has written dynastic history. Burney is accurate in providing dates of political events. Burney's account ends at Muhammad bin Tughlaq. Burney believed in analysis of economic and intellectual history. So correct answer is critical critical analysis of social, economic and uh, political history. The correct answer. Next, जो मैंने आपको बताया था उसके हिसाब से वो क्वेश्चन, क्योंकि वो तीन एलिमेंट जो ट्रायंगुलर रिलेशनशिप जो डिस्क्राइब की गई थी यहाँ पे पूछा हुआ, मैंने आपको भी हाईलाइट कराया था। तो करेक्ट आंसर क्या है? करेक्ट आंसर है it is despotic monarchy established no upstart, ये करेक्ट है। अगेन पैसेज है अट्ठारह सौ सत्तावन के ऊपर, एक बार देख लो, एक बार पैसेज देख लो फिर क्वेश्चन करते हैं। हालांकि पैसेज से क्वेश्चन पढ़ना, पैसेज पैसेज से क्वेश्चन नहीं है, क्या पढ़ो, चलो सीधे सीधे क्वेश्चन करो। आ, किसने डॉक्ट्रिन लैप्स को अडॉप्ट किया था? हड़प के सिद्धांत की नीति का प्रयोग किसने किया था? कैनिंग ने, कर्जन ने, डलहौजी ने, वेलेस्ली ने। सिंपल क्वेश्चन, किसने किया था? आंसर एक कारण नहीं है, अठारह सौ सत्तावन के रिवोल्ट का एक कारण नहीं है, तो वो कौन सा कारण नहीं है? आर्थिक शोषण, व्यापक असंतोष और विदेशी शासन, दोषपूर्ण न्यायिक प्रणाली या प्रथम अफगान युद्ध। एक कारण नहीं है, कौन सा कारण नहीं है? Correct answer is it is. अब यार ऐसे थोड़ी ना होता है कि वहां क्लास है तो क्लास छोड़ दो, थोड़ी ना होता है। अब प्लेटफॉर्म अलग अलग हो चुके हैं, तो correct answer is Afghan wars, Afghan wars is the correct answer. बताओ करेक्ट ऑप्शन क्या है इसमें से? निम्नलिखित में से सही विकल्प चुनिए, सही विकल्प चुनिए। तो आ, विभिन्न भूमि और राजस्व नीतियों के कारण भारतीय किसान अमीर हो गए। अच्छा, ब्रिटिश भूमि और राजस्व नीतियों ने भारतीय किसानों को कमजोर बना दिया, हो सकता है। न्याय तंत्र ने अत्याचारियों के विरुद्ध खड़े होने से गरीबों की मदद की। अच्छा, पारंपरिक जमींदारों और प्रमुखों से अंग्रेजों से अच्छा व्यवहार किया गया। भाई ये तो सिंपल क्वेश्चन है, तो देखना भी नहीं, आंख बंद करके आंसर दे दो। Answer B is the correct answer. Ninety ninth sepoy mutiny किसने कहा हुआ है? केवल सिपाही विद्रोह था। Eric Stokes, John W Kay, R C Majumdar, S N Sen. किसने कहा है कि का केवल सिपाही विद्रोह था और कुछ नहीं? Correct answer is John W Kay. Which one of the following state was not annexed under the doctrine of lapse? हड़प सिद्धांत के तहत निम्नलिखित में से किस रियासत का विलय नहीं किया गया था?
तो किसका नहीं किया था? अरे सिंपल है ना, Awadh, D is the correct answer. That's it, that's it. PDF कहाँ पे मिलेगा? पीडीएफ मिलेगा ashwani sir Testbook चैनल पे, यहाँ पे मैं शेयर कर दूंगा पीडीएफ, उसको डाउनलोड कर लेना और एक बार और पढ़ लेना, ओके, वो दोबारा पढ़ लेना, ठीक है, समझ आ गया। तो दैट्स इट। हमने कौन कौन से प्रीवियस ईयर क्वेश्चन कर लिए, प्ले लिस्ट उसकी ऑलरेडी बनी हुई है। 2023 हमने कर लिया, 22 हमने कर लिया, 21 हमने कर लिया, 20 हमने कर लिया, हम 19 पे दिसंबर में है, ठीक है। छः बजे मिलते हैं, छः बजे, ठीक, सभी के सभी छः बजे मिलते हैं। छः बजे भी क्वेश्चन सॉल्व करेंगे, सिक्स पी एम, छः बजे भी क्वेश्चन सॉल्व करेंगे। That's it, thank you very much और थैंक यू वेरी।